Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। मैं पायल सैनी अपने YouTube channel आज के उपाय में आपका स्वागत करती हूँ। आज की कथा में गुरुजी ने बताया है, 3 तरीके से मरे हुए व्यक्ति को कभी मोक्ष नहीं मिलता है। पहला, पानी में डूब के मरने से। दूसरा, किसी सर्प के काटने से। तीसरा, किसी स्त्री के चक्कर में या किसी स्त्री के हाथ से मरने से। इन तीनों तरीके से मरे हुए व्यक्ति को कभी मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है। यदि कोई भी व्यक्ति इन तीनों तरीकों में से यदि मरता है तो उसे ना ही वैकुंठ मिलता है, ना ही नर्क मिलता है। वह व्यक्ति हमेशा भूत प्रेत की योनि में भटकता रहता है। इन तीनों तरीकों से मरे हुए व्यक्ति को मोक्ष दिलाने का सिर्फ एक ही उपाय शिव महापुराण में बताया गया है। जहाँ भी शिव महापुराण की कथा होती है, वहाँ के आसपास के क्षेत्र में जहाँ तक कथा के शब्द या शिव महापुराण की कथा की आवाज़ पहुँचती है, वहाँ यदि कोई अधोगति में मरा हो, गर्भ में मरा हो, कुंवारी अवस्था में मरा हो, पानी में डूब के मरा हो, सांप के काटने से मरा हो, किसी स्त्री के चक्कर में या किसी स्त्री के हाथ से मरा हो, या सुसाइड करके मरा हो, हार्ट अटैक से मरा हो, कुंवारी अवस्था में मरा हो या अन्य किसी तरीके से मरा हो और उसकी आत्मा भटक रही हो, तो शिव महापुराण की आवाज़ जहाँ तक जाती है सबको तार देती है, सबका मोक्ष हो जाता है। उसके बाद उसकी आत्मा प्रेत योनि में नहीं भटकती है।
वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। कमेंट में हर हर महादेव लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।